Hello guys, this is a Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course में हार्दिक स्वागत है। गाइस, क्योंकि जो CET है वो अभी न्यूज़ में है, जैसे कि जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आया था 2020 तो वो बहुत ही ज़्यादा चर्चे में था और अभी फ़िलहाल में CET NRA बहुत डिस्कशन या चर्चे में है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को इससे अपडेट करवाया जाए, क्योंकि हम लोग एजुकेशन के फील्ड में हैं, तो ये एजुकेशन के फील्ड में जो भी पॉलिसियाँ बनाई जा रही, पॉलिसी बनाई जा रही है या नीति बनाई जा रही है या कोई भी नया रूल लाया जा रहा है या कोई एग्ज़ाम पैटर्न चेंज किया जा रहा है, तो इन सब के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने इसे आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर, किया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि CET NR जो है ये एसएससी बैंक और रेलवे के लिए हेल्पफुल है। यहाँ आप देख रहे हैं कि एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, रेलवे और बैंक, बैंक बैंकिंग के जो जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उसे एक संस्था है आईबीपीएस यानी कि institute of banking personnel selection, ये आईबीपीएस संस्था करवाती है। अब इन सब के स्थान पे कैसे NRA आने वाला है और CET जो इनका प्री एग्ज़ाम होता है तो उसमें प्री के स्थान पर CET लागू होगा, इसके फुल फॉर्म बताएंगे और किस फील्ड में बेनिफिट होंगे, इन सब के बारे में पूरा फुल डिस्कशन होगा आप सबसे। और ये B.El.Ed में अगर हम सोचें कि ये B.El.Ed में हेल्पफुल है या नहीं, तो B.El.Ed क्योंकि ये फोर ईयर का course होता ही है तो ये टीचर के लिए है। और ये जो आने वाला है CET तो ये केवल एसएससी, रेलवे और बैंकिंग के लिए है। तो यहाँ अगर हम भी हम क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हम B.El.Ed के छात्र या छात्राएं हैं, तो हमारे लिए टेट, फी टेट और सुपर टेट निकालना निकालना है। फिर उसके बाद अगर हमारी मेरिट अच्छी है फिर उसके बाद हमें टीचर बना दिया जाएगा, यानी कि हम टीचर की नियुक्ति में आ जाएंगे। तो लेकिन ये हम अगर क्यों पढ़ा रहे हैं, अगर आपके मन में प्रश्न उठता है, क्योंकि ये B.El.Ed से रिलेटेड नहीं है, फिर भी ये डिस्कस में है, ये न्यूज़ में है और ये क्योंकि ये एजुकेशन से रिलेटेड है तो इसकी जा, इसकी जानकारी हमें होनी चाहिए। बस इसी को ध्यान में रखते हुए गाइस मैं आज का सेशन स्टार्ट करती हूँ। जैसा कि गाइज आप यहाँ देख रहे हैं CET यानी कि common eligibility test, ये इसका फुल फॉर्म है CET का, यानी कि सामान्य योग्यता टेस्ट, सामान्य योग्यता परीक्षा, ये है CET। अब CET किन किन एग्ज़ाम के स्थान पर होगा और इसके इसको कौन सी संस्था कराएगी, इन्हीं सब के बारे में हमें डिस्कस करना है। तो फिर हम यहाँ देखते हैं जैसे कि NRA है, तो NRA का फुल फॉर्म है national recruitment agency, यानी जो CET का एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगी उसी एजेंसी का ही नाम है national recruitment agency NRA, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं NRA। तो NRA और CET के बारे में हमें डिस्कस करना है। जैसा कि पहले CET, जो CET था, पहले पहले तो था नहीं, अब ये फ़िलहाल में आया है, लेकिन पहले था एसएससी, रेलवे और बैंकिंग में जो इन एग्ज़ाम होता था, प्री मेंस इंटरव्यू इसमें भी किसी किसी एग्ज़ाम में होते हैं तो प्री के स्थान पे एसएससी, रेलवे बैंकिंग में उसके स्थान पर CET होगा, केवल एक ही परीक्षा होगी। और NRA जो है, जैसे कि एसएससी को जो कंडक्ट कराती थी जो, और रेलवे को, रेलवे से रिलेटेड जो एग्ज़ाम था उसे कंडक्ट कराने वाली जो संस्था थी, और बैंकिंग जैसे कि इसके लिए आईबीपीएस थी, तो ये संस्था करवाती थी। तो इन सबके स्थान पर केवल अब एक संस्था होगी NRA, यानी ये पूरा ये तीनों जो एग्ज़ाम है यानी कि CET उसके स्थान पर मिलकर बना है, तो इसको ये कंडक्ट कराएगी। और CET केंद्र सरकार से जुड़ी नौकरी के लिए ऑनलाइन आयोजित होने वाली प्रारंभिक परीक्षा को CET नाम दिया गया है। अब इसके हम फ़ायदे देखेंगे और इसके कई सारे और इंफॉर्मेशंस देखेंगे। जैसा कि है इसमें इसके अब हम फ़ायदे की बात अगर करते हैं तो अलग-अलग भर्तियों के लिए एक ही परीक्षा होने से उम्मीदवार का बैलेंस बचेगा। जैसे कि अब तक अलग-अलग परीक्षाएँ होती थी, तो उसके स्थान पर अब एक ही परीक्षा होगी, तो लोग जो ब, जो बच्चे थे उनको इसके लिए बार बार एडमिशन करवाना पड़ता था, बार बार फॉर्म अप्लाई करना पड़ता था, तो उसके लिए एक ही बार होगा, तो ऐसे में उनका बैलेंस भी बचेगा परीक्षा। और फिर उसके बाद सेकंड है, परीक्षा के लिए सालों साल के इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। अब एक ही एक ही एग्ज़ाम क्लियर करके कई नौकरी के लिए अप्लाई किया जा सकता है। यानी जैसे था कि अगर वो लोग एसएससी में दे रहे हैं, रेलवे में दे रहे हैं, बैंकिंग में, पहले तो अलग-अलग देते थे, बट अब की अब ऐसा हो गया है कि ये अगर CET क्वालिफाई कर लिए हैं फिर उसके बाद किसी का भी मेंस दे सकते हैं। मेंस का पैटर्न नहीं चेंज हुआ है, आप लोगों को पता होनी चाहिए। और जो इसमें नंबर्स हैं, यानी कि ये कितने बार अगर कोई जो उम्मीदवार है जो परीक्षा देने वाला है तो कितना अटेम्प्ट कर सकता है, तो ये इनफाइनाइट है, वो कितना भी चाहे जितना अटेम्प्ट करे। और यह जो है अगर वो जो जितना नंबर अगर जैसे CET क्लियर हो गया है तो जो नंबर पा रहा है तो वो तीन साल के लिए वैलिड होगा। और अब जैसे कि पहले था तो ये वर्ष में एक बार होता था, जैसे एसएससी में था टीयर वन टीयर टू और बाकी उसके बाद फिर इंटरव्यू होता था, तो ये सारे प्रोसेस एक साल में होते थे। बट अब ऐसा हो गया है कि लम कि छः महीने बाद एग्ज़ाम दे सकते हैं, यानी कि वर्ष में जैसे कि बारह महीने का वर्ष होता है तो उसमें दो बार एग्ज़ाम दिया जा सकता है और एक बार देंगे और बाकी एसएससी रेलवे बैंकिंग फिर उसके बाद चाहे जिसका भी मेंस निकालें या क्वालिफाई करें। फिर से उसके बाद ये पॉइंट है कि परीक्षा केंद्र के लिए उम्मीदवार को दूर नहीं जाना पड़ेगा। अगर दूर नहीं जाना पड़ेगा तो बच्चों को जो महिलाएँ भी रहती हैं, जैसे कि इसमें कई सारी लड़कियाँ भी देती हैं एग्ज़ाम, तो उनको ये चिंता सताती रहती है कि हमारा एग्ज़ाम सेंटर पता नहीं कौन सा होगा, पता नहीं कितना दूर होगा, हमें जो साधन है मिलेंगे कि नहीं तो इन सबसे छुटकारा मिलेगा। और जैसे कि इसमें पैसे भी लगते हैं तो अगर दूर जाना है तो जो वैसे ही साधन हमें चाहिए तो उसके लिए ज़्यादा पैसे खर्च करने होते हैं तो इन सबसे हम बच पाएँगे। और फिर उसके बाद है टेंथ, ट्वेल्थ ग्रेजुएशन के बाद, यानी कि जो CET है इसके टाइप अलग अलग हैं, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन। जैसे कि इसमें टेंथ के बच्चे, ट्वेल्थ के बच्चे, ग्रेजुएशन के बच्चे जो अगर एग्ज़ाम देते हैं तो इनके लिए पोस्टिंग अलग अलग होती है। तो जो CET है टेंथ के लिए CET का अलग होगा, ट्वेल्थ का अलग होगा, ग्रेजुएशन का अलग होगा। और जैसे टेंथ का थोड़ा सरल रहेगा, ट्वेल्थ का उससे कठिन और ग्रेजुएशन का इन सबसे कठिन होगा। तो ये सब थोड़ा चेंजिंग आएगा। फिर उसके बाद हम देखते हैं यहाँ मेंस का पैटर्न। हमने अभी बताया था कि इसमें जो मेंस होगा उसका पैटर्न वो तो चेंज ही नहीं होगा, वो जैसे था वैसे सेम ही है, बस प्री प्री के स्थान पर CET होगा। और ये एक वर्ष में दो बार आयोजन, और इसमें ये बात हमें याद रखना ज़रूरी है, ये ऑब्जेक्टिव होगा। जैसे कि अगर कई छात्र छात्राएँ हैं जो B.El.Ed किसी के फोर्स में आकर कर लिए हैं, तो अगर वो ग्रेजुएट हो जाते हैं या टेंथ ट्वेल्थ के बाद ही देना देना चाहते हैं तो वो CET के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये जैसे था कि पहले हम जो एग्ज़ाम देते थे एसएससी का, रेलवे का, बैंकिंग का, तो वो केवल दो ही लैंग्वेज में था, हिंदी में था और इंग्लिश में। लेकिन अब ये पैटर्न चेंज हो गया है, इसके स्थान पर बारह भाषाओं में हम प्रश्न पत्र दे सकते हैं और उसमें हमारा जो क्षेत्रीय भाषा है वो भी शामिल है। तो जैसे कि गाइस यहाँ आप देख रहे हैं लिखा हुआ है one nation one exam, one nation one exam, N R A C E T. बस ये तीन फील्ड के लिए अप्लाई होगा। किसके किसके लिए? एसएससी, रेलवे, बैंकिंग। आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा ये ये सारा डिस्कशन जितना मैंने आज किया है गाइज। और ये एक इन्फॉर्मेशन देनी थी जैसे कि आप लोगों को जो यूजीसी है, नेट, जेई है, नीट है। अब जेई नीट अभी लेकिन 2020 वाला जो एग्ज़ाम था रुक तो गया था, बट इन सब अभी करवाने वाले हैं। इसमें 25 लाख लगभग छात्र शामिल होने वाले हैं। तो आप लोगों को चाहिए कि मोदी जी के पास ट्वीट करें या जो भी ये संस्था है जो जेई और नीट का एग्ज़ाम करवाती है, आप उनसे निवेदन करें, ट्वीट पर लिखें कि इनका ना लिया जाए, नहीं तो अगर कोरोना से संक्रमित होंगे तो पता नहीं कितने घर के उजाले बुझ जाएंगे। तो अभी क्योंकि कोरोना का वैक्सीन आया नहीं है तो आप लोगों को ये ध्यान, आप लोगों की ज़िम्मेदारी है कि आप लोग इस जितने सारे एजेंसी पेपर अभी कंडक्ट करवाने वाली हैं, आप लोगों की वजह से अगर रुक सके तो पूरा कोशिश कीजिए गाइस। और यूजीसी जो हम लोगों का B.El.Ed है, first year, second year, third year, ये सभी लोग बहुत ज़्यादा चिंतित हैं कि अभी भी हमारा एग्ज़ाम हो सकता है कि नहीं, हम लोगों को प्रमोट किया जाएगा कि नहीं। तो एक साल जैसे कि हमें, हम लोग भी बहुत सारा सहयोग करे हैं तो वैसे भी, वैसे ही सरकार को चाहिए और यूजीसी को चाहिए कि हम लोगों को एक साल के लिए अब प्रमोट कर दें, क्योंकि जान है तो जहान है। गाइज़ मुझे आशा है आप लोगों को हमारा video बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। जैसा कि B.El.Ed. course के जो जितने भी सब्सक्राइबर हैं 272 पहुंच गए हैं। आप जल्दी से इसे इससे आगे पहुंचाइए ताकि हमें भी मोटिवेशन गेन हो सके और हम आपके लिए बहुत अच्छे से video लेकर आएँ और बहुत अच्छे से explanation करें। तो गाइज़ आप लोग लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Guys thanks for watching.